Welcome back to Akhil math classes. Hello बच्चों, कैसे हो आप सब? मैं Poonam Mam आज आपको डीएवी फिफ्थ क्लास का हिंदी का फर्स्ट लेसन जो आपका Dimagi Ladayi है उसका अभ्यास कराऊंगी। जो आपका अभ्यास होगा पाठ में से होगा। पिछले वीडियो में हमने फर्स्ट लेसन को चित्र के माध्यम से पूरे लेसन को पढ़ा था और समझा था। उसी बेस पे हम क्वेश्चन आंसर को पूरा करेंगे। जो आपका पहला क्वेश्चन होता है, ओझा ने चलते समय अपने साथ क्या-क्या सामान लिया। अगर आपने लेसन को पूरा पढ़ा था और देखा था उस वीडियो को तो आप क्वेश्चन को इजीली कर सकते हैं। उसने क्या लिया था ओझा ने महल से जाते वक्त? छोटे-छोटे खिलौने लिए थे बच्चों के खेलने के, और एक चूजा लिया था। चूजा मतलब मुर्गी का बच्चा लिया था। तो हम इस फर्स्ट क्वेश्चन को कैसे लिखेंगे? ओझा ने चलते समय अपने साथ साथ क्या सामान लिया? ओझा ने चलते समय अपने साथ बच्चों की खेलने की खिल कुछ छोटे छोटे खिलौने और एक पालतू चूजा साथ लिया था। फर्स्ट क्वेश्चन को हम ऐसे लिखेंगे, ठीक। सेकंड क्वेश्चन होगा हमारा, बादशाह ओझा को क्या बनाना चाहता था और क्यों? बादशाह ओझा को क्यों और क्या बनाना चाहता था? वजीर। वजीर क्या होता है? मंत्री। बादशाह ओझा को वजीर बनाना चाहता था उसकी अक्लमंदी से कि उसने सर्कल को जो जो गोल राउंड था सर्कल, उसको कैसे सॉल्व किया, उस पहेली को सॉल्व किया, इसलिए अपनी अक्लमंदी से, इसलिए उसको वजीर बनाना चाहता था। तो हम इसका आंसर लिखेंगे, बादशाह ओझा को क्या बनाना चाहता था और क्यों? बादशाह ओझा को अपना वजीर बनाना चाहता था क्योंकि ओझा एक अक्लमंद इंसान था। ठीक है बच्चों, अब हम आते हैं थर्ड क्वेश्चन पे। ओझा ने बादशाह के प्रस्ताव को क्यों ठुकरा दिया? जो ओझा था बादशाह के प्रस्ताव मतलब प्रस्ताव को क्यों ठुकरा दिया? जो ओझा था अपने काम में मशगूल रहता था, इसलिए बात इसलिए बादशाह के प्रस्ताव को उसने ठुकरा दिया। तो हम इसको कैसे लिखेंगे? ओझा ने बादशाह को प्रस्ताव को क्यों ठुकरा दिया? ओझा ने बादशाह के प्रस्ताव को इसलिए ठुकरा दिया था क्योंकि वह एक बड़ा ही मशगूल इंसान है जो आराम करने में हमेशा मशगूल रहता है। ठीक है बच्चों, मशगूल मतलब आराम करने में। ठीक, अब हम आते हैं फोर्थ क्वेश्चन पे। ठीक है, चित्रकथा के अनुसार नीचे दिए गए कामों का क्या मतलब है, लिखिए। देखते हैं हम कामों का क्या मतलब है, क्या लिखते हैं, देखते हैं। क्या है इसका? तख्त के चारों ओर घेरा लगाना। तख्त के चारों ओर घेरा लगाना मतलब क्या है? तख्त मतलब राजगद्दी के चारों ओर राउंड सर्कल लगाना। इसका मतलब क्या है देखते हैं।
तख्त के चारों ओर घेरा लगाना। तख्त के चारों ओर घेरा लगाने का मतलब होता है कि पड़ोसी राज्य की सुल्तान चढ़ाई करके हमारे राज्य को चारों ओर से घेर लेंगे। तो तख्त के चारों ओर राउंड सर्कल लगाने का मतलब यह था कि जो सुल्तान मतलब राजा था हमारे राज्य पर आक्रमण करेगा और चारों तरफ से राज्य को घेर लेगा। ठीक। सेकंड आता है चावल के दाने फेंकना। चावल के दाने फेंकने का मतलब क्या था? चावल के दाने फेंकने का मतलब हमारे पास बेशुमार फौजी है, मतलब हमारे पास बहुत सारे फौजी हैं। चावल के दाने फेंकने का मतलब ये था। ठीक है, गया आते हैं हम इसका। अब चूजे द्वारा चावल के दाने चुग लेना, इसका क्या है? चूजे द्वारा चा, चावल के दाने चुग लेना का मतलब है, चूजे द्वारा चावल के दाने चुग लेने का मतलब होता है कि यदि पड़ोसी राज्य के सुल्तान ने लड़ाई छेड़ी तो उसका एक भी सिपाही जिंदा नहीं बच सकता है। मतलब अगर उसने आक्रमण करने की कोशिश की तो उसका कोई भी सिपाही नहीं बचेगा। ठीक है, यह इसका हो गया। अब हम पांचों क्वेश्चन पे आते हैं। उचित उत्तर पर सही निशान का निशान लगाइए, मतलब टिक मार्क लगाना है। हम क्या पढ़ते हैं इसका? पड़ोसी सुल्तान के दूत ने अपनी जेब में से क्या निकालकर सुल्तान के तख्त के चारों ओर गोल लकीर खींच दी। बताओ बच्चों, जो दूत था उसने तख्त के चारों ओर क्या मतलब निकाल के निशान लगाए थे, निशान लगाया था? पेन था, खड़िया था, कलम था। पाठ में हमने क्या पढ़ा था? खड़िया। खड़िया क्या होता है? चौक का टुकड़ा। तो इसका इस खड़िया आएगा। ठीक, इसका खड़िया सही आंसर है। ठीक है, ठीक, खड़िया। सेकंड हम आते हैं खा। घेरे की पहेली सुलझाने के लिए किसे बुलाया गया? जो राउंड सर्कल लगाया गया था उसको सुलझाने के लिए किसको बुलाया गया था? हरकारे या दूत या ओझा? किसको बुलाया गया था बच्चों? ओझा। ओझा को बुलाया गया था। तो हम इसका आंसर लिखेंगे ओझा। ओझा को पहेली सुलझाने के लिए बुलाया गया था। आज इस वीडियो में हमने अभ्यास का पाठ में से किया है, ठीक है। और सेकंड वीडियो हम आएगा जो उसका सेकंड लेसन होगा डीएवी फिफ्थ क्लास का, हम नेक्स्ट वीडियो में उसको पढ़ेंगे और समझेंगे, ठीक है। आज के लिए इतना ही। बाय बच्चों, धन्यवाद।